गोपालगन जिली के सिद्वलिया प्रखंड इस्तीत मगसुगर मिल में एक करना किसान की संद्यासपत इस्तिती बे मौत हो जानी के बाद उसके परजनों के द्वारा मिल के एजियम पर गंभीर आरूप लगा कर हत्या का मुकदमा दर्ज कराया था लेकिन मिल के एजियम ने परजनों के द्वारा लगाय गए आरूप को बेबुनियात करार देते वे कहा कि मिल को बनाम करने और बेवज़ा परसान किया जा रहा है उन्होंने एक सीची टीवी फूटेज को मुहया कराया है जिसके आधार पर उन्होंने कहा कि सीची टीवी संबर की रात मोतिहारी जिले के डुमरिया थाना छित्र के हुशनी बजार निवासी ब्रिज किसोर परसात की सुगर मिल में संध्यास्पद मौत हो गई थी सुचना पाकर मिर्तक के बरजन मिल पहुँचे वही इसंदर में मिर्तक के बेटा अंकुष कुमार नी अस्थानिय थाना में मिल परबंधक, शशी केडिया उपरबंधक आशिश खन्ना और सुपरवाईजर करे सिंग पर चलान के विबाद में विशैले पदार्थ खिला कर हत्या करने का आरोप लगाया था वही प्राप्त आविदन के आधार पर पुलीस एफ यार दर्शकर मामले के जाच शुरू कर दी है वही संदर में मिलके उपरबंधक आशिश खन्ना नी बताया कि हम लोगों के उपर लगाय गए आरोप गलत हैं उन्होंने बताया कि उनकी हार्ट टेटेक से मौत हुई थी सुचना पाकर पुलीस को सुचित किया और डक्टर को बुलाए गया उन्होंने CCTV पोटेज का जिकर करती वे कहा कि CCTV में साफ नजर आ रहा है जिससे वे खुद समाने तरीके से चल कर गेश्ट हाउस की तरफ जा रही है उनके साथ कोई नहीं है क्योंकि हम लोग काम एक चिनी मिल चलाने का है सुच छवी के आदमी है हम लोग काम यह नहीं है कि हम किसी प्रकार के इस प्रकार के अंटि-शोशल एक्टिविटीज में इंवाल हो और हो सकता इसके पीछे कुछ लोगों ने उन्हें जो डिसीस के बच्चे हैं अंकुष उ कि अंकुष अंगी हम लोग को इससे मुक तरखा जाय क्योंकि इस तरह की हम लोग इन्वाल नहीं है किसां की जो मौत हुए है कुछ लेना देना को कुई हम को कोई हमें उसके लिए था परवार के प्रथी तो पूरी सिंपहती हमारी पूरी हमदर्दी उसके साथ है और यह अच्छे हमारे किसान थे पुराने किसान भी थे चेत्र के अच्छे संपन्य किसान है पेट्रोल पंप भी है इनके परिवार में तो हमें तो यह हमारे लगातार हमारे आते रहते थे और हमें इंसे कोई परशानी भी नहीं इनको हमसे कोई परशानी एक इंसीजेंस है नेचरल डेथ है किसी के साथ भी हार्ट पे लिए हो सकता है बागी सब चीए तो पोस्ट मार्टम रिपोर्ट के बाद ही मालूम पढ़ेंगी मैं आशीश खन्ना कारपालगुपाद्यक्ष भारश रुगर्मी सिद्वालिया